गर्मियों में दिल करता है कुछ ठंडा ठंडा और मीठा मीठा खाने को मिल जाए तो जनाब आज मैं आपके लिए जो रेसिपी लेकर आई हूँ वो ठंडी ठंडी और मीठी मीठी सी है। तो जो कम इंग्रेडिएंट्स में तैयार हो जाती है, घर के इंग्रेडिएंट्स से ही हम इसको तैयार करेंगे और खाने में लाजवाब होगी। सिर्फ दस मिनट में बनाएंगे। तो चलिए फिर बनाते हैं। यहाँ पे मैंने दो कप जो है वो दूध ले लिया है। दूध आपने गाढ़ा ही यूज़ करना है और इसको हम पाँच मिनट पकाएंगे। दूसरी तरफ मैंने एक बाउल के अंदर जो है आधा कप दूध लिया है, ये मैंने ठंडा यूज़ किया है और इसके अंदर हम दो चम्मच जो है कस्टर्ड पाउडर के शामिल करेंगे। कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद हम इसको मिक्स करेंगे। मेक श्योर कि दूध ठंडा हो, क्योंकि ठंडे दूध में ही ये अच्छे से मिक्स होगा। उसके बाद मैंने एक टेबल स्पून भर के मिल्क पाउडर यूज़ किया है, यानी कि खुश्क दूध जो होता है। अगर आपके पास ना हो तो कोई मसला नहीं, आप स्किप भी कर सकते हैं, टेंशन ना लिया करें। बस इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और उतनी देर में हम दूध को भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पे पकते हुए तकरीबन पाँच मिनट हो गए हैं। पाँच मिनट में ना दूध थोड़ा सा गाढ़ा भी हो जाएगा और आपको पता है दूध थोड़ा गाढ़ा हो तो फिर ज़्यादा अच्छा डिज़र्ट जो है वो तैयार होता है। अगर आपके घर अचानक से मेहमान आ जाएं तो आप जल्दी जल्दी ये डिज़र्ट बना के सर्व भी कर सकते हैं। ये इतनी जल्दी बन जाता है, सिर्फ दस मिनट का काम है। तो दूध यहाँ पे ये देखिए पकना शुरू हो गया है। बस हमने इसको चार पाँच मिनट पकाना है। उसके बाद हम इसमें कस्टर्ड वाला जो मिक्सचर है वो डालते जाएंगे और हिलाते जाएंगे। यहाँ पे आपने फ्लेम को लो ही रखना है, हाई फ्लेम नहीं रखना, वरना आपका हाथ भी जल सकता है। बस थोड़ा थोड़ा डालते जाएं और हिलाते जाएं। तो चलिए उतनी देर में आप जल्दी से वीडियो को लाइक भी कर दें और चैनल पे न्यू आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लिया करें ताकि अच्छी अच्छी मज़े मज़े की रेसिपीज़ आपको मिलती रहें। और व्लॉगिंग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया करें जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और वीडियो को फुल भी वॉच कर लिया करें। तो खैर उसके बाद मैंने यहाँ पर दो चम्मच जो है चीनी के शामिल कर दिए हैं। चीनी डालने के बाद भी हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, क्योंकि हमने जो बाकी इंग्रेडिएंट्स यूज़ करने हैं वो मीठे होंगे, तो इसलिए चीनी ज़्यादा नहीं यूज़ करेंगे। अब मैंने एक केतली ली है, केतली के अंदर मैं आधा कप जो है वो चीनी का डाल रही हूँ और एक कप मैंने इसमें पानी का शामिल कर दिया है और इसको हम पकाएंगे। हमने चाशनी तैयार करनी है, थोड़ी सी ही हमें चाहिए, बहुत ज़्यादा हम नहीं बनाएंगे। अगर आपके पास लेफ़्ट ओवर पड़ी है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। बस मैंने यहाँ पे ज़ाफ़रान के दो तीन कतरे डाल दिए हैं, सॉरी <laughs> ये जो इसके तिनके से होते हैं ना बाल से, ये मैंने डाल दिया। अगर आपके पास ना हो तो कोई मसला नहीं, आप स्किप भी कर सकते हैं। और इलायची पाउडर मैंने डाला है, आप साबुत इलायची भी डाल सकते हैं इसमें एक चुटकी। तो बस इसको थोड़ा सा हमने पकाना है दो से तीन मिनट। उसके बाद हम एक लेमन भी इसमें स्क्वीज़ कर देंगे, क्योंकि लेमन डालने का ये फ़ायदा होता है कि जो चीनी के अंदर क्रिस्टल नहीं बनते, फिर आप इसको ईज़िली जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो बस इसको पकते हुए तीन से चार मिनट गुजर चुके हैं और लेमन भी मैंने इसमें डाल दिया। लेमन ना हो तो आप सिरका भी थोड़ा सा डाल सकते हैं। तो अभी हम फ्लेम ऑफ कर देंगे। और दूसरी तरफ कस्टर्ड भी हमारा यहाँ पे तैयार हो चुका है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये काफ़ी गाढ़ा भी हो चुका है। इसको आपने पास बस चार से पाँच मिनट ही पकाना है कस्टर्ड डालने के बाद। तो ये देखिए इसकी थिकनेस आप चेक कर लीजिए, इससे मज़ीद गाढ़ा नहीं करेंगे, बस इतना ही गाढ़ा हमने इसको रखना है। तो इसको भी हमने फ्लेम ऑफ करने के बाद ठंडा करना है थोड़ा सा, और फिर ही हम जो है वो डिज़र्ट अपना तैयार करना शुरू करेंगे।
तो बस मैं फ्लेम ऑफ करके इसको थोड़ी देर मिक्स भी करूँगी, क्योंकि अगर हम ऐसे ही छोड़ देना तो ऊपर एक ना मोटी सी तह आ जाती है जिसको मिक्स करना फिर बड़ा मुश्किल लगता है। तो इसलिए थोड़ी थोड़ी देर हिलाते रहें। तो यहाँ पे थोड़ा ठंडा होने के बाद आपको पता है कस्टर्ड की गुठलियाँ सी बन जाती हैं और वो इस तरह के फॉर्म में आ जाता है। तो बस उसके बाद आप इसको ना विस्क कर लें, मतलब हैंड ब्लेंड, ये जो हैंड मिक्सचर होता है ना, इसके साथ इसको अच्छे से मिक्स करें ताकि ये थोड़ा सा स्मूथ हो जाए। अगर आपसे स्मूथ ना हो रहा हो तो आप इसको ब्लेंड भी कर सकते हैं स्मूथ करने के लिए। तो ये देखिए यहाँ पे ये बिल्कुल स्मूथ हो चुका है और अभी हम जो लेयर्स हैं वो लगाते हैं। तो लेयर्स लगाने के लिए यहाँ पे मैंने जो चीज़ यूज़ की है वो है केक रस। ये केक रस बाज़ार से आसानी से बेकरी वगैरह से मिल जाते हैं और घरों में तो ये मौजूद ही होते हैं क्योंकि बच्चे चाय के साथ बहुत शौक़ से खाते हैं और घर में भी बन जाते हैं। मैंने ये आप लोगों को बनाने भी सिखाए हुए हैं। तो बस ये केक रस लगा के इसकी लेयर एक लगाएंगे। कोई सी भी आप ट्रे ले लें, कोई सा भी आप बाउल लेके उसमें ये बना सकते हैं। उसके बाद आपने ये जो चाशनी तैयार की थी ना, केक रस के ऊपर चाशनी डाल देनी है और ये चाशनी मेक श्योर कि थोड़ी सी नीम गर्म होनी चाहिए, फिर बहुत अच्छी तरह से ये केक रस के अंदर ना एब्जॉर्ब हो जाएगी। अगर ये ठंडी हो जाएगी बहुत ज़्यादा तो फिर ये एब्जॉर्ब नहीं होगी। तो बस एक लेयर हमने इसकी लगानी है, चाशनी की लगानी है, उसके ऊपर हमने कस्टर्ड डाल, कस्टर्ड वाला मिक्सचर जो हमने तैयार किया था ये डाल देंगे। है ना कितनी आसान सी रेसिपी, और आपने फुल रेसिपी को वॉच करना है, स्किप नहीं करना, एंड रिज़ल्ट आपने लाजमी देखना है, बहुत मज़ा आएगा आपको। और गर्मियों में ज़रूर बनाएं ठंडी ठंडी मज़े मज़े की रेसिपीज़। और उसके बाद फिर दोबारा से हम सेम लेयर लगा देंगे ऐसे ही, जैसे हमने फर्स्ट लगाई है ना केक रस, उसके बाद मैंने इसमें चाशनी डाल दी, फिर ऊपर से सारा जो बैटर बच गया था वो सारा मैंने डाल दिया है। उसके बाद हम इसको सेट कर लेंगे स्पैचुला की मदद से, और सेट करने के बाद हम इसकी प्यारी सी डेकोरेशन कर देंगे। आपके जो दिल करे जिस तरह की आप डेकोरेशन करना चाहें आप इसको गार्निश कर सकते हैं। मैंने इसमें थोड़ा सा कोकोनट जो वो होता है ना उसका बुरादा सा वो डाल दिया है, क्रश किया हुआ जो कोकोनट होता है वो डाला है। और उसके बाद मैंने इसमें बादाम और पिस्ता, आप चाहें तो खाली बादाम और पिस्ता भी डाल सकते हैं अगर आपके पास ये कोकोनट वाला नहीं है तो। तो ये देखिए हमारा कितनी खूबसूरत सी लुक आई और डिज़र्ट बहुत ही प्यारा सा तैयार हो गया है। इस डिज़र्ट को ऐसे ही डिश आउट नहीं करेंगे, इसको सबसे पहले हम ठंडा होने के लिए रखेंगे, दो तीन घंटे एटलीस्ट आप लाजमी रख दें। ये cling रैप से इसको कवर कर देंगे और ये cling रैप ka link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जितने भी प्रोडक्ट्स मैं यूज़ करती हूँ सबके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो ये देखिए हमारा डिज़र्ट तैयार हो गया है। इसको मैंने तीन चार घंटे के लिए फ्रिज में रखा है और अभी मैं आपको इसका फ़ाइनल रिज़ल्ट जो है ना वो चेक करवाती हूँ, क्योंकि जब तक रेसिपी का फ़ाइनल रिज़ल्ट ना देखा जाए तो मज़ा ही नहीं आता रेसिपी देखने का। फ़ाइनल रिज़ल्ट इसका देखें और फिर बनाएं, ट्राई करें। आगे बकरा ईद भी आ रही है, बकरा बकरा ईद पे भी आप ट्राई कर सकते हैं, मेहमानों के लिए भी बना सकते हैं। और यकीन करें ये सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए इसको निकाल लेंगे इस तरह से, लेकिन इसको सेट ज़रूर आपने करना, फिर ही आपने इसको डिश आउट करना है, वरना ये मज़ा नहीं देगी।
तो ये देखिए कैसे केक की तरह बिल्कुल सेट हो गई है माशाल्लाह से। तो चले इसको टेस्ट करते हैं। इसको मैंने जब टेस्ट किया तो मैं खुद हैरान हो गई थी कि इतनी मज़ेदार सॉफ्ट सी बनी है, क्योंकि जो केक रस के ऊपर हमने चाशनी डाली थी ना उसका बहुत मज़ा आएगा। वो बहुत सॉफ्ट अंदर से हो जाते हैं, ऊपर से मीठा, और हमने कस्टर्ड में हल्का मीठा डाला था, वरना अगर आप ज़्यादा तेज़ मीठा रखेंगे ना तो फिर बहुत ज़्यादा इसमें डिज़र्ट में मीठा हो जाएगा, इसलिए आपने लेवल का रखना है। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा आगे। अल्लाह हाफिज़।